अब चे आम रो सिस्टम ओफ लिनियर एक्वेशन्स माँ आमी कोस्ट फंक्षन, रेविन्यू फंक्षन औनी प्रोफिट फंक्षन को बारे दिस्कोशन गरना रेसको केई प्रोब्लम सरू गरना गई रहाया कछू। हामी एक्वेशन्स ओफ स्ट्रेट लाइन औन फंक्षन्स को बारे एरे दिस्कोशन को बारे में एरू। कौंटिटी ओफ गूर्व गूर्स प्रोदुच्ड ऐसमान डिपेन गउन सा। कती कौंटिटी मैं गूर्स प्रोदुच्ड भायगो जहाँ वाने रहा। तशा ही लें टोटल कोस्ट च। भाने गो की होन जाता। फ़ोंक्षन और टोल एप्गॉंटिटि अव् गोड़्च प्रूद्ड, एसमा दिपेंगार श्याएं एलने लाएजे आमिले टोटल कऊस्ट फ़ुंक्चन बन्रबनी बन्ना सक्षूं और टोटल कऊस्ट फ़ंक्ष्यां उने भायो अब आमी ले किन टोटल कोस्ट को बारेमा जाननो पर सता बन्ने कुरारू आउना सक्छा टोटल कोस्ट को बारेमा जाननी शक्ये भसी पनी एवडा कमपणी ले कती जे आपनो कैपिटल बड़ाउनू पर्नेयो, गटाउनू पर्नेयो तेसे गरी employee का नम्मर कती बड़ाऊनू पर्णियो कती गटाऊनू पर्णियो तेसे गरी resources सरू त्याने reuse ने raw material सरू तो सप्पे कुरारू machinery जरू ओ तो सप्पे कुरारू लाईचे समेटेरा त्यो कुरालाई की गरना सकीनच चेंज माले लेऊना सकीनच, अथव त्यो कुराला एर ना सकीनच आइना को सरू एर ने बनने युड़ा आइज ज्वस्त बवाय टोटल कोस्ट बनेको आई था अब टोटल कोस्ट बनेको आमरो दुईटा गुरा माँ डिपेंडनच ठीक्छा टोटल कोस्ट बनेको दूइटा कुरा में डिपेंडन चा एउटा बनेका आमरो फिक्स्ट कोस्ट ठीक सा फिक्स्ट कोस्ट रा दोस्तरों आउचा आमरो वेरियेबल कोस्ट बनेरा फिक्स्ट कोस्ट रा वेरियेबल कोस्ट बनेरा छा आपके होते यह fixed cost और variable cost बानेको इसको meaning भुजाओं fixed cost बानेको एकदमे simple छा जस्ते तपैले उड़ा industry शुरू गरनो बाए मैं इसको तपैले definition लेखाव दिन्या तपैले सायद बुजी आलनों जा माले क्ये बनना होजेगा बनना रा fixed cost fixed cost बाने वजी cost बाया बन दाहरे जस्ते तपैले कुणे company शुरू गर देऊनुँछा company शुरू गर देखरे तपैले सीदे के गरनों होदाइना गुड्स प्रोडूस गरना थालनों होदाइना जस्ते तपैले उड़ा paper को इंडरस्ट्री खोलनों बायो अथावा तपैले उड़ा इस्कूल खोलनों बायो अथावा कुणे अरुने ओर्गनाइजेशन के जे होस फार्मोस, ओर्गनाइजेशन, फार्मास्यूटिकलोस अथावा जे नही होस तेसमा तपैले सीदे गुड्सारू प्रोडूस गरना थालनों होदाइना शूरू मा तपैले जस्ते इस्कूल को कुरा गरने होने तपैले इस्कूल को बिल्डिंग बनोनों उन्छा तपैले सूरू में इस्कूल को इवड़ा बिल्डिंग बनोनों उन्छा बिल्डिंग बनाया पछी यो इस्टूल के ओड़ा कॉम्पाउंड मा चाहिने सपपे कुरा यार ओनछा गेट अरु देखिनली एर डेक्स बेंच अरु देखिनली एर सपपे कुरा यार तुपे लिए इस्टूडेंट्स आउनु मन्द अगाडी को खर्चाओ नी तपेले एसमा क्ये राखनोंचा डेस्क राखनोंचा बेंच राखनोंचा तेसे गरी लाइब्रेरी राखनोंचा तेसे गरी कॉम्पीटर लैब राखनोंचा औनी साइन्स लैब अरू राखनोंचा औनी अरू बनेक अब इलक्ट्रिकल एकुपमेंट्स अरू राखनोंचा आ सिमेंट फैक्टरी बनों नको लागी चाहिने मैसिनरी जरू किन्नोंच सुरू मैं आईना ओ तिस्त कुरालाईचे फिक्स कास्ट बानेरा बनेंचा यो कास्ट अरू जे आउट्पूट मा लेबल अफ आउट्पूट मा डिपेंड गर देना कती आउट्पूट प्रोडूस हो लचे कानेर बनेरा बनि डिण्नण करीं छा अब वेरीवल कौस्ट बानेको छे तपािले फिक्स को स्ट को काम शक्की शक्ये बची तपाइले अब धेरे प्रोडोक्ट बनों नुआ पर्य benे सपोस तपाई चाउचो फैक्टरी खोलनु बाग चा बनों नंको लाकीता तपै त्यारे को लागी मेसीन चलोने इंजिनेर सरू देरे चाइन चाइन चा, मेसीन अभी थेरे बीगरीन सक्छ, तिशकी लागी बनोने मेकानिक अभी चाइन चा, वो एसते कोस्ट लाइचे, वेरियेबल कोस्ट बनीं चा, जबाहँ आमेले चे, आउटपुट को लेवल मा आउटपुट को लेबल माँ चेंज लेयाऊना आमी लेके चाहिए अता वेरियेबल कोस्ट को कुरायो छा ठीक्सा अब आमरो टोटल कोस्ट बनेगो जो यह दुईटा कोरामाई डिपेंडबो शूरू माँ आमी लेक तो इंडस्ट्री सेटप गरना कती कोस्ट लाएगो तिय त्यांको मेट्रेल्स हरू तपेले बनाऊना खजेको प्रोडक्ट बनाऊना कती कोस्ट लागो वेरियेबल कोस्ट यह दुईटा को समबायो तिसेले टोटल कोस्ट बनेगो जो क्यों जाता फिक्स्ट कोस्ट प्लस वेरियेबल कोस्ट उना जान छा ठीक्सा यो रिलेशन त परले याद गरनुवाला total cost वान्यागो fixed cost र वेरियेवल cost उनागोया आईता तेसाई गरी अब यो cost can be यमिले लीनियर cost function अरले से model गरना सक्षाँ linear cost function अरले इधरले model गरना सक्षाँ total cost equals to 20 plus 4 cube अब यादेरी या 20 वान्य जुन कुराया अचा यह fixed cost उन्छा तो पेले जूर मा जती invest गर मा तेई बार यादेरी जून 4 cube अन्य कुराया अगोशा यहले आमिले variable cost को कुराया रो दीन छा ठिक्सा fixed cost र वेरियेबल cost हुने बो आहिद्ध फिक्स्ट कास्ट आजया तेसद पसे आउसा कुरा आम्रो टोटल रेविनियु में वन्ने कुरा आऊ नो सक्छेfin अब टोटल रेविन्यू वानेगों क्यों वान्दा रेविन्यू कती खेरा आउचा तापैले रेविन्यू तापैको कती खेरा जेन्दरेट उन्चा बन्दा हेरी money from selling the output आईने तप एक जुन आउटपुट छा तप एक जुन प्रोड़क्स तिल्ले शेल गवरे रेविन्यू वान्दा बन्दा ठीक्षा एक तरीकाले तपैले कमाया क्यों पहिशा जसतो भाया ठीक्षा रेविन्यू वानेको तोपैले कमायेको पैसा यही गुड्स सेल गरे रहा अब टोटल रेविन्यू वानेको जिक्कि लेखना सक्किन चावाने P times Q वाने रहांचा याने रे यो P लेकिये अर्था लाख्षाद वान्दा Price of Good Price of Good र क्यू वाने तोपैला थाने बावाला Number of Units Sold किने यो टोटल रेविन्यू वाने तोपैले कमाये रेविन्यू वान्दा आम रो योड़ा सामान को दाम पी वाने क्यू वड़ा सामान सेल बावाया वने आम ले टोटल येती रेविन्यू जेन्रेट गरने भाईम P टाइम्स क्यू तेसे ले टोटल रेविन्यू वाने को P टाइम्स क्यू न गयो ठिक्सा ये कुरा पने तपैले टिपनो अल्ला तेस पसे कुरा आओ सामरो profit फॉंक्शन को अब profit बने बशी क्यー कुरा आये ते येनेरी तपैले क्ती नाफा कमाओनू बायो बने क्यले दिन्चे तपैले कमाओनू बायो नाफा profit फॉंक्शन ले दिन्चे अबपपऌ grow profit को सारी बेटना सक्किन चाहला आथावा profit function ला आएमिले जेनरली येशरी पाई ले डिनोट गरने कायम गर्छों र क्यूँले आएमिले जती यूनिट सरु शेल गर्यों ओ यो क्यूँले जे त्यो दिन छा ये यो क्यूँले जे त्यो दिन छा, ये यो क्यूँले को total number of output unit is sold ये जती ये तोपेले धेरे प्रोडुस गर्नो ओला, थोरे ये शेल होला अई न, होते शेले जती sold बाई त्यो बाई मज़े अब profit function तो कसरी आऊचा ता यामिले profit पाईले कसरी बेड़तेम ये दी SP चा, CP चा, SP ग्रेटर देन CP बाई बाई बाने selling price minus cost price, अब ये selling price बाई गाई आमरो किये ले दिन छा तो रेविन्यू function ले दिन छा, total revenue बाई या, minus total cost function गो कुरा आयो ठीक्सा, तेसे ले ये दी आमरो pi चा, greater than 0 बाई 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 बने आमरो किये लेविन्यू, total cost गोने देरे वो, येल्ले आमिले profit दिन छा जती आमिले बनाउन लाए गतियो, ते वान्द देरे आमिले देरे पहिशा 5 बने profit नहीं होने वो, तेसे गार ये दी आमरो pi less than 0 होन्छा बने आमरो तो सामान बेजदा खेरे आएको पहिशा बन्दा, सामान बनाउन देरे पहिशा लागया थे तेती बेला आमिले loss उना गवायो, ठीक्छा, profit function next कुरा आउसा आमरो break-even point break-even point बने रागोशा, क्योते यो break-even point बने को एकदमे simple गुराशा, ठीक्छा जोती बेला, अब यहने रे आमले दुईटा कॉंडिशन एरे उनी greater than 0 रे less than 0, सापोज यह दी आमरो profit 0 बायो, ठीक्छा, profit 0 उन्नुको मतलब क्यो होता आमरो pi q बने को क्यो, total revenue minus total cost रेदी यह बैलो 0 बायो, 0 equals to tr minus tc छ, therefore tr equals to tc यह लाइनी क्ये बनेंचा, ता आमिले break-even point बनेर बनेंचा, जोती बेला profit 0 होन्चा profit 0 होदा क्ये उदर है छा, जोती पोईशा मां आमिले product बनायों, तेती नहीं मां आमिले sell गरना पायों, नहीं न, फर break-even point को condition यह हो, जोब profit 0 होन्चा, तेती बेला न नाफा होन्चा, न नोक्सान होन्चा, केई बनी होदाई न, ठेक्छा, तेस्तो point लाइचा, break-even point बनेर बुजना सकींचा, ब्रेक-even point ले धेरे प्रकार को आमिलाई कुरा आरो अर्थे आउना सक्छा, आई आपा, एस पाची को कुणे वड़ा यहर मा ब्रेक-even point आया बने तेस पाची को यहर होन्चा, कोसरी माथी चोड़ी राया चा, बनने कुरा आरो तेया वड़ा धापाना सकींचा, आईने वो यहती कुरा बायो, तेस पाची अबा आमी एक्सेसाइज तरफा लागाँ, एता क्वेशन सरो यहरो, ता पेले कुनेट हमा बुजनो बाया नाने सोदना सक्ना उन्छा क्वेशन केशा पाईलो आम्रो इफ दा फिक्स्ट इफ दा फिक्स्ट कास्ट अफ 30 आर्टिकल्स, इफ दा 40,000 अन्ड पर दो यहाबल लिटक सूर इज एडिशनल ड्यरी एडिशनल दो अन्डिकल सeso तरकिल्स पर द दा द हूतल क्वेश दिक्स 10ación क्वेशन धॉत बसु अयowers 5 आर दो total cost function find the total cost function and the total cost of 100 articles and the total cost of 100 articles बने राचा अब क्वेशन एक्चरी फेरी पड़ाव यानरी के देगाचा 30 उडा आर्टिकल गो fixed cost बने गो 40,000 छा रा variable cost for each additional article is रुपीज 35 find the total cost function and the total cost of 100 articles बने रायाचा आई शूरु मा क्वेशन बुजाऊं पोईशन ले आमिले की बनी रायाचा बने शूरु मा fixed cost देगो छा fixed cost fixed cost for 30 articles तप एले 30 उडा आर्टिकल अरु किन्नू बाया बने तप एको fixed cost बने कती होद रही छा रुपीज 40,000 होद रही छा रुपीज 40,000 होद रही छा रा वेरियेबल cost for each additional article अब तप एले 30 मंदा माथी जानू बाया बने की होँच 25 रुपे जोड़ी दे जान्चा ठीक्छा प्रतेक आइटम लाई 25 रुपे जोड़ी दे जाने बायो बने ची वेरियेबल cost वेरियेबल cost फर इच आर्टिकल वीची बने काती होद रुपीज 35 अब आएमिले यानेरी की बेटनू परने चा? cost function बेटनू परने चा ठीक्छा? cost function बेटनू परने चा रुपे टोटल cost function बेटनू परने चा रुपे टोटल cost of 100 articles बेटनू परने चा अब एल्ला आएमिले कासरी लिखना सकीन चा होला था? एरुमाईता नियानेरी आमीले टोटल कोस्ट वानेगो के लिखना सकीन छा बन्दा सुरुमाँ आमीले 40,000 लेखो यानेरी 40,000 वानेगो के को लागी वान्दा if x is less than or equals to 30 येसको लागी 40,000 हुँँचा fixed cost of 30 articles येदी 30 अथाव 30 वान्दा कम वाने 30 हुँचा तेसपची केछा प्रतेक आर्टिकल को लागी 35 वानेरा छा ठीक्चा तेसपची को प्रतेक आर्टिकल को लागी 35 हुँचा वानेरी दीर आएगो छा अब यो कुराला आमीले कोसरे लिखना सक्षों होला बन्दा यानेरी येक्स माइनस 30 होनेब इफ येक्स इस ग्रेटर देन 30 कीने आमीले एक्क्वेशन एस्तो फार्मेट में लेखिम होला त बन्दा यानेरी येक्स मातर लिखने आमीले येक्स मातर लिखने आमीले 1,2,3,4 आलना पाव थीम तरह यानेरी येक्स ग्रेटर देन 30 बनी शागे पच्छी 31 बहाया ने 31-31 एको 1 होन्जा 35 येवड आइटम को प्राइज मातर जोडी होन्त 31 मनेशी एक्स्ट्रा येवड आइटम आया 32 मनेशी दूइटा आइटम आया वह येसरी आमीले लेक्षों अब आमरो टी सी केचा आमीले टोटाल कोस्ट क्यूँ बनेगो येवसी प्लस वी सी उन्छा आइटने अब यानेरी क्ये लेक्षों आइटम आइटम को लागियो स्वी वड़ आइटम मनेशी दूइ एक्स क्रेटर देन 30 को लागियो अब येवा नेगो 40,000 प्लस 35 अंद्रड मैनस 30 40,035 into 70 हुने भो यह बनेगो 40,000 plus 75, 35, 53, 21, 24, 24, 50 हुने भो equals to 0, 5, 4, 2 अनि यह यहनेरी 4, 2, 5, 0 42,450 हुने भो ठीक्छा एसारी तपहले यह प्रब्लम ला solve भरना सक्मान छा ठीक्छा कुरा भूजन भोगा एला क्ये बनना खजेगा बन रही हैं तेसे गारी next question है रूमाहिता यहस माँ clear भाया नहीं next question माँने clear हुन्छा question केछा बने if the fixed cost if the fixed cost of 200 articles is rupees 12,000 and the variable cost and the variable cost for each variable cost for each additional article is rupees 200 find the total cost function also find the total cost of also find the total cost of 300 articles difference मनेरा देखा छा यह पनी माथी के जस्त कोईशन चेर नुस्त माथी देखा थे आमीला 30 articles यहानेरी 200 articles देखा छे तित्ती डिफ्रेंस हो अरो सपे के चाता सेम चाकुरा आरू अरो सपे कुरा आरू सेम भायगा कारण आमीले यहला कसरे solve गरना सक्षोंता तमे simple तरीकाले यहला solve गरना सक्षों यहानेरी आमीले यह लेखना सकिन चावाने solution माई और को तरीकाले गरदा let x be number of articles produced ठीकशा, X मानेगा number of articles produced अब फिक्ष्ट कोस्ट अफ 200 articles देगाचा, है मिलाई Fixed cost of 200 articles करते हां, Fixed cost of 200 articles Rs. 12,000 वानराचा Rs. 12,000 वानराचा तेस पचछा, अब बेरिएबल कोस्ट फर इच एडिसडनल article पन देगाचा वेरियेबल कोस्ट फर इच एडिशनल इच एडिशनल आर्टिकल इक्वाल्स टु कती से रूपीज आमरो 200 वाने राश है वेरियेबल कोस्ट फर अब एवडा को लागी एती हुँँच वने आमरो तह दुईशे वडा आर्टिकल दुईशे ओस अथावा दुईशे वन्दा कॉम उस तेसको लागी तह 12,000 पर छ एडिशनल आर्टिकल वने गता हैमिले दुईशे वन्दा माथिको लीनू पर ने अधिशनल आर्टिकल इकवल्शे के हुँच है रुपीज 200 टाइम्स यक्स माइनस 20 वनर ग़र्शू 200 टाइम्स यक्स माइनस 20 यो हुनर ग़र्शू अब टोटल कोस्ट ती की हुँच है fixed cost plus variable cost होंचा fixed cost बनेको 12,000 छा plus 200 x minus 20 छा ठीक्छा यानरी कती आउचा 12,000 plus 200 x minus 4,000 वनर आयो equals to 200 x अनि यानरी plus 8,000 छा यो आमरो total cost होंगा अब वेन कती वड आर्टिकल को ब्यालू बेटनास वद्याशा आमिलाई 300 यानरी when q equals to 300 q को ब्यालू 300 होद्यारे total cost वानेका आमरो यानरी 200 times 300 plus 8,000 equals to 6 1, 2, 3, 4 plus 8,000 equals to कती आमरेचा 68,000 देरे पाये क्या ब्यालू आमरो 3 नम्मर को है न C नम्मर में कीशा 200 वड़ा आर्टिकल्स को लागी 12,000 छा यानरी वानची एडिशनल प्रतिक एडिशनल आर्टिकल को लागी 200 छा find the total cost function also find the total cost of 300 300 आर्टिकल्स 300 आर्टिकल्स का आमिले प्राइज बेटनो पार्ने छा 300 आर्टिकल्स को प्राइज बेटनो को लागी यानरी आमिले x- माले थोरे गल्ती गरेशू x- क्वातिकल्स लागी 200 उन्द माले 20 लेखेशू ते बार आईत यानरी आमरो 200 उनू पार्षा यानरी 200 बाईशादीश अबज एअंचर मिल्छा यानरी 200 बायो यानरी 4 आयो यानरी 40,000 चे उन्द माले 200 x माइनस क्वाति आवला ते ये इच एडिशनल आर्टिकल्स को लागी ये दुईशेरीवे पार्षा र दुईशेरीवे आर्टिकल्स को ये ती दाम चा यानरी 200 x माइनस 200 x माइनस माइनस यानरी 28,000 लेखना मिल चा अलाई 28,000 उने भो अबा जबा Q को पैलो 300 उन्छा 60,000 माइनस 28,000 गरनो पर्यो यो बने क्वाति आवना जान्छा 60,000 माइनस 28,000 बने को 3, 2, 0, 0, 0 32,000 आउनो पर्यो 32,000 आउ छा ठीक्षा ये शरी आमिले गरना सागिन चा पने हामिले इक्वेशन आउरले शाल्व रादा है चा पने योड़ा तरीका तपेले फालो गरना साखना हुन्छा तेसे गरी नेक्स्ट क्वेशन आमरो केशा बन्दा है रे क्वेशन एरों सपोज असमिता बुक पाबलीशर्स असमिता बुक्स जो वनिय क्वेश नामरोर्ण बुक्स्ट अर्जुर्भजर्स लुक्स्ट नामरोर्ण इर सब्सक्कति पाबलीशर्स associated with each book is rupees 50 and fixed cost is rupees kati 50,000 if each book is sold for rupees 100 find the cost function and profit function find the cost function and profit find the cost function and profit function if the publisher wants to make a profit of rupees 3 lakh how many books how many books should it sell how many books should it sell for rupees 50 and cost associated with each book is rupees 50 if the publisher wants to make a profit of 3 lakh how many books should it sell the second question is quantity is added now we will have a solution here is the cost function is added cost function is added to total cost sorry cost function is added to total cost function total cost function is added to variable cost which is the cost of $500 and is added to the price of the cost the cost is added to the cost amount of $50 if each book is sold for Rs.100 is added to $50 if each book is sold for Rs.100 is added to $100 if the cost is sold for Rs.100 when it comes to $50 if the cost is added to the cost function is added to the value value बेटने होने, आई न, सपोज या नेरी सोलूशन माँ आपने की लेखना सक्षा मँदे, let XB number of books printed भाने लेखाऊ नाऑ, produced भाने, printed रामने शुने छा, let XB number of books produced, तेस पजी केछा fixed cost, आमरो fixed cost को value काते चा, fixed cost भाने का, यप सी fixed cost को value आपने देखासा 50,000, रुपीज 50,000 वानर देगो छा यह पाची वेरियेबल कोस्ट फ़र वान यूनिट यह उटा यूनिट लेब बनो ने वेरियेबल कोस्ट काथी देगो छा इस बुकी शुड़ रुपीज 50 वानर देगो छा रुपीज 50 तिसपचे अब वेरियेबल कोस्ट फ़र एक्स यूनिट बने को 50 याक सुना जान छा दियर्फोर टोटल कोस्ट बने की होता फिक्स्ट कोस्ट प्लस वेरियेबल कोस्ट हो फिक्स्ट कोस्ट बने काती छा 50,000 गायो प्लास बेरीबल कॉस्ट बाने को 50 याक्स हुना गायो ठिक्छा? ये सरी हमें लिए फिक्ष्ट कॉस्ट रो बेरीबल कॉस्ट बेत्यों या निरी ठिक्छा? 50,050 X ला ठिक्छा? ये सबस्य पाला आयो आमिले टोटल फंक्शन दे बेटियों अब तेस पाशी के बेटनू परो revenue function revenue function revenue function लाए आमिले की ले पूँ दिनोड गवर थियों revenue function लाए आमिले revenue function लाए tr ले दिनोड गवर दर रहीशा यो बने को p times q उना जान्छा price बने को तिसा आमिलो या नेरी price बने को आमिलो 100 times q उने बो p बने को कती price में sell बहिरा आएगा चा बने को रावंद p बने को कती price में sell बहिरा आचा 100 रुपीज में sell बहिरा आएगा चा 100 आक्स उने बो now अब profit function profit function profit function ला पाइले represent गर छा क्या हुन्छा tr minus tc हुन्छा यो बने को 100 x minus 50,000 minus 50 x बहिरा यो वैलो कती आएगा उछा 50 x minus 50,000 बहिरा आएगा उछा ये सारी आमिले के बेटे हुन तो profit function बेटे हुन अब profit function बेटी सागे बच्छे question ले के सुधर है question number b मा ये दिया मिले 3 lakh को profit चाहिए गाशाने के गरने ये इने कोती यूनिट सेल गरने अब एस मां के लिखना सागे जा वेन पाई इक्वाल्स टु 3 lakh 3 lakh गोरे बने के उन्छा 3 lakh इक्वाल्स टु 50 x minus 50,000 छा और 50 x बने के उन्छा 3 5 0 1 2 3 और यक्ष बने को याने डिवाइड गरता कती आऊचा 5 7 जा 35 7 5 7 जा 35 0 0 0 7,000 आऊचा तेसले उदर ले 7,000 वड़ा books चाहिए बेचे बने उदर ले 3 lakh को profit आऊचा 7,000 वड़ा किता बेचे बने ठीक्षा इस पाचे और को question हे रहूं question मा केचा अम्रो बने a company finds a company finds that the production cost that the production cost associated with each article associated with each article is rupees 50 and the fixed cost and the fixed cost is rupees 40,000 if each article is sold for rupees 90 if each article is sold for rupees 90 find पाइलो मा केचा आम्रो ये मैं cost function मने राचा ठीक्षा पाइलो मा आम्रो cost function मने राचा दोस्तरो मा आम्रो revenue function मने राचा रेविन्यो फांक्षान मने राचा तेश्तरो मा आम्रो profit function मने राचा प्रोफिट फांक्षान चौउथो मा आम्रो के राचा cost at production level of 35 units cost at production level of 35 units बने राचा ये मैं के राचा आम्रो revenue at production level of 35 units revenue at production level of 35 units बने राचा ये मैं आम्रो के राचा profit at production level of 35 units प्रोफिट at production level of 35 units बने राचा लास्ट मां आम्रो के पनी सो देगा चा ब्रेक इबन पॉइंट अब यो question ले जे सपपई कुरा है अईले समागारेगा आम्रो सपपई कुरा है अडले समाराइज गरने राचा तेवरे यो question लेगा यानरी के देगा चा company finds that the production cost associated with each article is Rs.50 and the fixed cost is येती बने बचे आम्रो 50 बने गो variable cost हुना गयो प्रतेक आर्टिकल बनो उना रा आम्रो fixed cost बने गो 40,000 चा रा if each article is sold for 90 बने बचे आम्रो selling price तेले ले शेल गरने price बने गो बने को 90 रही साब यो function अरो पहिलो में आमीले cost function create गरने परने चा cost function यानरी अब इस्टेप आजे गरू ला ठीक से ए नम्मर में आम्रो के चा fixed cost बने को कदी देगा चा तो पहले ले question लिखनू अला fixed cost बने को Rs.40,000 बने रा देगा चा अब let xb number of units produced बने लेखियो आई let xb number of units produced let xb number of units produced बने लेखियो ने साइद सपे कुराल आजे यहले आत्म साथ गरना सक्षा ओलाई ठीके साथ तेस पाशी fixed cost एटी देगा चा अब तेस पाशी किया चा variable cost of one unit मने को variable cost of one unit यवडा unit को variable cost मने को Rs.50 छा variable cost of x units equals to 50x उना जान्छा therefore total cost function total cost function मने को की लेखना साकिन चा यहने री fixed cost plus variable cost fixed cost बने को काती चाहने री 40,000 चा variable cost बने को 50x बने चा 40,000 प्लस 50x तेसे गरी दोसरों के चा आम रो revenue function अब revenue function आम ले कासरे निकालना सक्षो revenue function revenue function आम ले कासरे निकालने tr बनेको कती price में sell बही रहा आचा p और कती goods produce बनेको आम रो selling उने price 90 चा रो good produce बनेको x good produce चा तेसे ले revenue function बनेको 90x उने बो थोड में के चा profit function अब profit function आम ले कासरे निकालना सक्षो profit function पाई बनेको जे आम रो किया उन्चा total revenue function minus total cost function equals to 90x minus 40,000 minus 50x हाऊ छे यह 40,000 minus 50x बने रायो यह बनेको 40x minus 40,000 हुना गायो यहले आम ले profit function दियो next मैं केचा cost at production level of 35 units cost at production level of 35 units बने बसी याने रे आम ले किये गारनो बरो था x को बैलो 35 आवलारा काम गरनो बरो ठीक्छा x को बैलो 35 आवलारा काम गर्दा when x equals to 35 total cost बने काती हुन्चा ता आमरो 40,000 हा plus 40,000 plus आमरो 50 times 35 बने राचा equals to 40,000 plus 550, 25, 25, 2, 15, 17, 1, 7, 5, 0 equals to 4, 1, 7, 5, 0 हुन्छा यो बने का आमरो total cost at 35 units of production और को केचा आमरो revenue production level at 35 units बने बसी आम ले total revenue 35 बने का किया हुन्चा था 90 times 35 equals to 95, 45 हुन्चा 4, 9, 3, 27, 31 आउचा 31, 50 हुन्चा अब तेस पसी क्या आउचा आमरो profit at 35 units profit at 35 units बने के साथ 40 x minus 40,000 हुन्चा 40 times 35 minus 40,000 equals to 5, 20, 0, 2, 14, 1, 4, 4, 0, 1 14, ठीक्षा 40,000 बने बसी कोती को गाटा लागे चा था minus 38,600 गाए मिले गाटा लागे किनाने पाई को बैलो less than 0 आया तेस पसी लास्ट में केचा break-even point break-even point बने को कसरी बेटिन चाता बन्दा pi equals to 0 उनुपर pi यो 0 उनुपर लागे tr equals to tc उनुपर tr को बैलो चा 90x tc को बैलो कती चाता आमरो total cost function बने को 50x plus 40,000 50x plus 40,000 अब यता पोटी के आयो 40x equals to 40,000 बायो x को बैलो यहनेरे कती आऊँछ ता 1000 आऊँछ तेसे लिएदी आमीले 1000 अड़ा गुर्ष से प्रोडुस गरियों मने आमरो न नाखाउंच न घाटाउंच आईने आमी ठाके बीचमा रहांच तो आजा आमीले क्येको बारे मेरें यहनेरे बन्दा दुवितिन उड़ा डेफिनेशन शेरे रे तेसको प्रब्लम मेरो शाल्व गरियों यहाँतिनेशन बन्दा अगाडि लगने कोस्ट बायो जुन मेशिन अरको कोस्ट अरुलाग्षा उत्य बायो बेरीबल कोस्ट बायो प्रतिक आउटपुट को लागी कती कोस्ट लाग्षा तेसमा आमरो रोमैटरील सरू इम्पलोई को सालरी हरू सपवय कुर आहरला जे जोडेरे लिख्यां हुँँछा टोटल कॉस्ट भनेको फिक्स कॉस्ट रा बेरियेवल कॉस्ट जोन्नू टोटल रेविन्यु भनेको प्राइस अब त्योग गूड्स प्रोड्वीश्ट भयशागे टोटाल रेविन्यू मैनस टोटाल कोस्ट फंक्षन गरण प्रोफिट आई आलशा रा ब्रेक इबन पोईंट वनेको ठाक्के इधरू टोटाल रेविन्यू फंक्षन को कुरा ब्याएं अब आमी ले इरन गोई रहा आचों आम्रो इलास्टिसिटी अफ डिमांड सप्लाई एंड इनकम को बारेमा